मैं सुनीता सावो आज आपको एक बार फिर अपने यूट्यूब चैनल सुनीता सावो केमस्ट्री टोटल सलुशन भी स्वागत करती हूँ तो देखिए मैं आज आप लोगों के लिए एक छोटा से वीडियो लेके आए हूँ कि यह आपका ब्रॉडई ऑजन इजर ब्रॉडई ओजन नाइजर मतलब ओजोन बनाने का मेथाड हम देख mom अरभ यह सीमेन, माद का लिए और यह संहें द्लेख लung में 10-15 फिपरसेंट ही वाजोन रहता है तो उससे से ज्यादा बेस्ट है कि अभी हमको मिलने वाला है उसमें 20-25 परसें और इसकी बनाने का कि अब यहां से लेकर यहां तक इसको यहां कर की नली इन की बनी होई है इसको एक पार्थर में हम लटका दिये अब क्या करें हम क्या डाले हैं है S2SO4 का solution डाले हैं इस नली के अंदर में भी डाल देए हैं उसी solution को अब क्या किये इसमें तो इलेक्ट्रोड लगाते हैं और यह लेक्ट्रोड या तो प्लैटनम के हो सकते हैं और को इस एक का यूज़ करना है आपको और दोनों इलेक्ट्रोड को मस्तिम ल और यह यह वाकर की नली के पीछ में लगा रहे हैं जादा कुछ नहीं इसमें कांच की वाकर के नली है जिसमें एक लिफ्ट्रोड लटका हुआ है वह कौपर का बना हुआ है एक पात्र लिये हैं जिसमें S2SO4 को solution मरा हुआ है उसमें उसी वाकर की नली को डाल दिये हैं जब हम इस दोनों फोलेक्ट्रोड को जोड देते हैं तो यहां पर विद्धुत पूलिंग होती है विद्धुत पूलिंग होती है चिंगारी निकलती है और जिसके कारण यह जो आपका ओटू रहता है वह उस्चेंज हो जाता है बस इतना इन्हान रखना है कि ओन दिरे- में डाला जाता है जिसमें पहले से इस्टोशों पर भड़ा हुआ था और उसमें हम डालते हैं दोनुए रेक्टोड को जोड़ देते हैं तो बितुत इस्पुलिंग होने के कारण यहां पर जो ओडू है वो जोन में चेंज होकर बाहर निकलता है जिसका परसें 22-25% पाया ज देखिए कि जैसे यहां पर 3-2 है ऑक्सिजन है यह आपकर कैसे चेंज होगा कैसे चेंज होगा 2-3 उसमें चेंज हो गया एक बार और कैसे हम समझ सकते हैं कि यहां पर 2-2 था और विशल होने के बार कुछ तूटा उसका नौजावत ऑक्षिजन बना जिसको ऑक्षिन ने फ इतना अगर आपको समझ में होगा तो लाइक शेर कॉमेंट सब्सक्राइब चरूर कीजिए का धने बादे